अगर आपका आईफोन फंस गया है, बूट लूप में स्टार्ट नहीं हो रहा है, एप्पल लोगो पे हो गया है स्टक, तो वन क्लिक से आप Tenorshare के ReiBoot Pro से उसको कर सकते हैं कंप्लीटली ठीक। इस सॉफ्टवेयर को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से कर लीजिए अपने पीसी पे डाउनलोड, कनेक्ट कर लीजिए अपने आईफोन को, क्लिक कीजिए फिक्स नाउ के ऊपर, आपका आईफोन और फर्मवेयर यहाँ से कर लीजिए कंफर्म, डाउनलोड कर लीजिए अपने फर्मवेयर को और इंस्टॉल हो जाएगा ये आपके आईफोन पे और आपका आईफोन जो है बूट लूप से आ जाएगा बाहर और हो जाएगा कंप्लीटली ठीक। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, चेकआउट जरूर कीजिए। हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iOS 14.4 का Beta 2 Apple ने कर दिया है रिलीज़ और ये अपडेट जो आया है सभी आईफोन्स के लिए जो डेवलपर या फिर पब्लिक बेटा पे चल रहे हैं उनके लिए आया है 335 MB के आसपास का। किसी आईफोन पे साढ़े तीन सौ एम बी का हो सकता है, किसी आईफोन पे जो है चार सौ एम बी का हो सकता है, लेकिन 300 टू 400 MB के बीच का अपडेट है। अपडेट के पहले मेरे आईफोन 12 पे जो अवेलेबल फ्री स्पेस था वो था 27.8 GB और यहाँ पे मोडेम फर्मवेयर आप देख सकते हो जो था 1.41.00। अपडेट के बाद यहाँ पे मेरे आईफोन 12 पे जो अवेलेबल फ्री स्पेस है वो स्लाइटली जो है बड़ा है और यहाँ पे एक नया मोडेम फर्मवेयर हमको देखने मिल रहा है। अब ये नया जो मोडेम फर्मवेयर होता है इससे आपकी नेटवर्क कनेक्टिविटी इश्यूज जो है वो सॉल्व की जाती है। तो अगर आप 14.4 के बेटा 1 पे थे और अगर आपको नेटवर्क कनेक्टिविटी इश्यूज आ रहे थे तो इस वाले अपडेट में वो सारे आपको फिक्स होते हुए नज़र आएंगे, जो कि यहाँ पे मुझे नज़र भी आ रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो नेटवर्क है इट इज़ वेरी स्टेबल. मैंने पहले आपको कुछ वीडियोस में बताया था दैट इट वाज फ्लक्चुएटिंग, कम ज़्यादा कम ज़्यादा हो रहा था 14.4 Beta 1 पे, लेकिन अभी वो वाला प्रॉब्लम यहाँ पे एप्पल ने सॉल्व कर दिया है। इसी के साथ दोस्तों हमको एक नया बिल्ड नंबर भी यहाँ पे देखने मिलता है 14.4 Beta 2 के अंदर, जहाँ पे एंड में आ रहा है डी, यानी कि अभी हम लोग 14.4 के स्टेबल वर्जन से काफ़ी ज़्यादा दूर है। परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो अपडेट से पहले का सिंगल कोर और मल्टी कोर स्कोर गीकबेंच का यहाँ पे आपके सामने है और ये है आपके सामने मेटल स्कोर। और अपडेट के बाद यहाँ पे सिंगल कोर का स्कोर उतना ही है, लेकिन मल्टी कोर का स्कोर जो है वो स्लाइटली इंक्रीज हुआ है। इसी के साथ जो मेटल स्कोर है वो भी उतना ही है। एप्पल ने इस वाले अपडेट के साथ कुछ नए फीचर्स और काफ़ी सारे बग फिक्सेस किए हैं। नए फीचर्स के अंदर एक फीचर ये है कि अगर आप होम पॉड का इस्तेमाल करते हो जो आपके ब्लूटूथ, वाईफाई और एयरड्रॉप की मदद से आपके फ़ोन और होम पॉड के बीच में कनेक्शन फॉर्म करता है, उस केस में आपको बहुत ही ज़्यादा इंस्टेंट जो है ट्रांसफ़र नज़र आएगा होम पॉड और आपके आईफोन के बीच में। अनफॉर्चुनेटली मैं आपको यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट करके अभी नहीं बता सकता क्योंकि मेरा जो homepod mini है मैंने वो एक फेलो यूट्यूबर को, दूसरे यूट्यूबर को दिया है रिव्यू पर्पज़ के लिए। तो जब इसका स्टेबल वर्जन आएगा या अगला अपडेट आएगा उस टाइम पे मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट करके बताऊंगा। लेकिन ब्लेजिंग फास्ट स्पीड में जो है अब अपने होम पॉड से अपने आईफोन पे और आईफोन से अपने होम पॉड पे म्यूजिक ट्रांसफ़र कर सकते हो, जो कि पहले एक बहुत बड़ा इशू था। मैं पहले भी आपको इसके बारे में बता चुका हूँ मेरे पुराने वीडियोस के अंदर कि वो चीज़ के लिए एप्पल ने अपडेट लेके आना चाहिए और उसको सॉल्व करना चाहिए, जो कि एप्पल ने इस वाले अपडेट में कर दिया है। यहाँ पे एक और चीज़ है दोस्तों जो iOS 14.4 के अंदर, 14.3 के अंदर आप इस्तेमाल करके चेक कर सकते हो। अगर आप बेटा पे नहीं हो तभी भी आप ये चीज़ चेक कर सकते हो, 14.3 पे हो तभी भी चेक कर सकते हो। आपको बस सफारी में जाना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है फाइंड माई, उसके बाद आपको देना है सेमी कोलन, उसके बाद दो फॉरवर्ड स्लैश और आइटम्स टाइप करना है। और आप जब गो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये पॉपअप आएगा that open this page in find my application. Open में टाइप करने पे यहाँ पे आपका फाइंड माई एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा और यहाँ पे एक बहुत ही कमाल की चीज़ आपके सामने आएगी जो कि हमको बताती है that AirTags is going to be released very soon. Find my iPhone के अंदर AirTags का यहाँ पे कंप्लीट इंक्लूजन हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी की, आपकी बाइक और आपकी जो बैग है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। और यहाँ पे ऐड आइटम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सर्चिंग आइटम्स करके आता है। अभी हमारे पास AirTags नहीं है, किसी के पास भी नहीं है, ऑब्वियस सी बात है, एप्पल वालों के पास ही है जो कि अभी तक उन्होंने रिलीज़ नहीं किया है। तो AirTags अगर आप किसी भी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करेंगे या फिर थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरर्स जो AirTags या उससे सिमिलर प्रोडक्ट्स लेके आएंगे, उसके लिए यहाँ पे सर्च आइटम्स का ऑप्शन आ चुका है जिससे आप सर्च कर सकते हो और यहाँ पे अपने AirTags को और दूसरे जो ट्रैकिंग वाले आइटम्स है उनको यहाँ पे ऐड करके रख सकते हो। और फाइंड माई एप्लीकेशन जो है इसके ज़रिए से आप उन पर पूरी नज़र रख सकते हैं, ट्रैकिंग कर सकते हैं। तो AirTags एक्चुअल में आने वाले हैं बहुत ही जल्दी। दोस्तों यहाँ पे अब बात कर लेते हैं बग फिक्सेस के बारे में। देखिए यहाँ पे नया तो बहुत कुछ आपको देखने नहीं मिलने वाला है क्योंकि ऑलरेडी iOS 14 जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छे से एप्पल ने डेवलप करके रखा है, फिर भी नए नए फीचर्स ऐड करते जा रहा है। लेकिन यहाँ पे अब बात कर लेते हैं हम लोग बग फिक्सेस के बारे में। अगर आपके आईफोन पे आप हेडफोन्स इस्तेमाल करते हो, एयरपॉड्स इस्तेमाल करते हो या ब्लूटूथ वाले कोई भी ईयरफोन्स इस्तेमाल करते हो और आपको ये प्रॉब्लम आ रहा था कि ब्लूटूथ का जो भी ईयरफोन आपने पहना हुआ है उसमें साउंड ऑटोमेटिकली कम हो रहा है, ऑटोमेटिकली बढ़ रहा है, ये इशू अगर आ रहा था तो ये इशू जो है अब आप फिक्स कर पाएंगे। यहाँ पे आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और सेटिंग्स के अंदर अगर आप साउंड एंड हैप्टिक्स में जाते हो और साउंड एंड हैप्टिक्स के अंदर अगर आपने हेडफोन सेफ्टी को ऑन करके रखा है तो इस वजह से ये वाला इशू जो है कुछ लोगों को आ रहा था। तो अगर आपने हेडफोन्स के साथ दूसरे भी ब्लूटूथ डिवाइसेस को कनेक्ट करके रखा है आपके आईफोन के साथ तो आप वो चीज़ को अप कर सकते हो अपने मुताबिक सेट। आपको जाना है सेटिंग में, सेटिंग में जाना है ब्लूटूथ में। देखिए यहाँ पे सिर्फ मेरे एयरपॉड्स ही है, मैंने कार वगैरह को कनेक्ट करके नहीं रखा है, बट अगर करके रखा है तो आपके कार का जो भी ऑडियो सिस्टम होगा उसके आगे इस तरीके से आपको टैप करना है। आपको वहाँ पे डिवाइस टाइप का ऑप्शन देखने मिलेगा जहाँ पे आप ऐड करके रख सकते हो कि ये जो है ये कार का स्टीरियो सिस्टम है, कोई हेडफोन नहीं है, तो उसका जो साउंड होगा वो फ्लक्चुएट नहीं होगा ऑटोमेटिकली। अगला जो बग फिक्स एप्पल ने यहाँ पे किया है वो इशू काफ़ी ज़्यादा लोगों को आ रहा था। मुझे कई लोगों ने Instagram पे डीएम करके भी बताया कि 14.4 का बेटा 1 जो है उसमें उनका आईफोन बहुत ज़्यादा लैगी हो गया है। हालांकि मेरे आईफोन 12 पे मुझे लैग महसूस नहीं हुआ, लेकिन बहुत सारे लोगों ने देखा है कि यहाँ पे जब नॉर्मल आप स्क्रॉल करते हो, नोटिफिकेशन पैनल को ओपन या क्लोज़ करते हो, कंट्रोल सेंटर को ओपन क्लोज करते हो, तो उसमें आपको जो है लैग वगैरह देखने मिल रहा था, फ्रेम ड्रॉप्स और शटर जो है वो देखने मिल रहा था। लेकिन अभी वो प्रॉब्लम एप्पल ने यहाँ पे सॉल्व कर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं that the operation is completely buttery smooth. यहाँ पे कहीं भी आप जाइए, नेविगेट कीजिए, कोई भी इशू आपको नहीं आना चाहिए। ये कंप्लीट यहाँ पे एप्पल ने कर दिया है फिक्स। इसी के साथ जो लोगों को एसएमएस या फिर आई मैसेज का नोटिफिकेशन बग आ रहा था वो भी सॉल्व हो गया, क्योंकि जैसे ही मैंने ये वाला अपडेट किया यहाँ पे जो ये चार मैसेजेस आपको नज़र आ रहे हैं, मैं ऑब्वियसली आपको खोल के अभी नहीं दिखा सकता क्योंकि नंबर्स है कुछ लोगों के, बट वहाँ पे वो मैसेज जो है एक ड्रॉप डाउन नोटिफिकेशन के तौर पे मेरे सामने आया और यहाँ पे जो है मुझे उसका नोटिफिकेशन मिल गया, उसका साउंड भी मिल गया। तो ये इशू भी कंप्लीटली अब फिक्स कर दिया एप्पल ने। अब यहाँ पे दोस्तों ये सारे नए फीचर्स और मैंने बग फिक्सेस तो आपको बताया, लेकिन एक चीज़ एप्पल ने यहाँ पे ऐड किया है, एक फीचर ऐड किया है, लेकिन वो फीचर जो है वो एप्पल के फ़ायदे का, आपके इतने फ़ायदे का नहीं है, लेकिन कुछ लोगों के फ़ायदे का भी है। अगर सपोज़ आपके आईफोन का कैमरा मॉड्यूल ख़राब हो जाता है, जो एप्पल ने बैटरी रिप्लेसमेंट के लिए किया था वही कैमरास के लिए भी किया है। अब आपके आईफोन 12 सीरीज़ का, I am not sure about the older iPhones, उसके बारे में पता चल जाएगा, बट अगर आपके लेटेस्ट आईफोन्स का कैमरा जो है वो ख़राब हो जाते हैं तो आप उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते जब तक कि आपने ओरिजिनल कैमरा मॉड्यूल नहीं लगाया हुआ है जो कि आपके फ़ोन के लिए अलॉटेड है एप्पल के सर्विस सेंटर से। अगर आप आईफोन 12 का ही कोई और फ़ोन होता है, बहुत सारे शॉपकीपर्स होते हैं जिनके पास एक और आईफोन 12 होता है, कभी-कभी आईक्लाउड लॉक वाले होते हैं, तो उसका कैमरा मॉड्यूल निकाल के वो आपके आईफोन में लगा के आपको देते हैं। तो उस केस में आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन आ जाएगा कि कैमरा जेन्युइन नहीं है और आप उसका इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, वो आपके आईफोन के साथ कंपैटिबल नहीं रहेगा। अब ये अच्छा किस तरीके से है, बुरा किस तरीके से बताता हूँ। जिन लोगों के फ़ोन चोरी हो जाते हैं और वो इस तरीके के रिपेयरिंग सेंटर वाले लोग खरीद लेते हैं, भले आईक्लाउड लॉक क्यों ना हो, वो लोग उसके पार्ट्स का इस्तेमाल अब उतना नहीं कर पाएंगे, जैसे बैटरी और कैमरा का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। लेकिन बुरा इसलिए है क्योंकि जिन लोगों के कैमरा, बैटरी वगैरह आउट ऑफ वारंटी ख़राब हो जाते हैं या अपनी गलती से ख़राब हो जाते हैं, उन लोगों को अभी एप्पल के सर्विस सेंटर में ही ज़्यादा पैसे दे के रिपेयर करवाने पड़ेंगे। तो अच्छाई और बुराई हर चीज़ के अंदर होती है, अब आप उसको किस तरीके से ले वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन क्योंकि बहुत सारे लोग प्रेफर करते हैं थर्ड पार्टी रिपेयरिंग के लिए, उनके लिए ये मुश्किल साबित हो सकती है। तो ये था दोस्तों iOS 14.4 का डेवलपर Beta 2। इसके बाद आपको पब्लिक Beta 2 भी जो है कुछ ही टाइम में देखने मिलेगा इस वीडियो के बनाने के। अगर आप लेट देख रहे हो तो शायद आपको ऑटोमेटिकली वो अपडेट आ चुका होगा, तो जाके आप अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो मुझे मेन यहाँ पे इंप्रूवमेंट लगा वो homepod mini वाला है या होम पॉड वाला है। अगर आप होम पॉड या homepod mini इस्तेमाल करते हो तो डेफिनेटली आपको एक बेटर एक्सपीरियंस देखने मिलेगा आपके आईफोन के साथ। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.